Hello friends, welcome to my YouTube channel Gyan tree, जहां पर आज हम बात करने वाले हैं आधुनिक इतिहास के हिंदी MCQs के बारे में, यानी कि मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री के जीके हिंदी MCQs के बारे में आज हम बात करेंगे। ये इस MCQs का जो पार्ट फर्स्ट है वो हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से जा कर के पढ़ सकते हैं। उसे पढ़ने के बाद यदि आप इसे पढ़ेंगे तो बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। इस वीडियो की पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। और हाँ, हमारे TELEGRAM चैनल से जुड़ने के लिए वीडियो TELEGRAM चैनल का लिंक हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप उससे जुड़ सकते हैं। इस ये सारे क्वेश्चंस हमारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि UPSC की समस्त परीक्षाएं, SSC की परीक्षाएं हैं, स्टेट PCS है, POLICE है, एसआई और सुपर टेट जैसी परीक्षाओं के लिए काफ़ी लाभकारी होंगे। तो आइए देखते हैं Modern History का पार्ट टू का हमारा पहला क्वेश्चन कौन सा है। और हाँ, सभी क्वेश्चंस के आंसर आप हमारे कमेंट बॉक्स में जा करके ज़रूर बताते रहिए। ठीक है फ्रेंड्स, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन है, द बंगाली अखबार की स्थापना अठारह सौ उन्यासी में किस क्रांतिकारी ने की थी? Option A Surendranath Banerjee, B Anand Mohan Bose, C Nabagopal Mitra and D है राज नारायण बासु। सही होगा हमारा यहाँ पर ए ऑप्शन सुरेंद्रनाथ बनर्जी। जो सुने सुरेंद्रनाथ बनर्जी ब्रिटिश काल के शुरुआती नेताओं में से एक थे। उन्होंने अठारह सौ उन्यासी ईस्वी में द बंगाली नामक समाचार पत्र की शुरुआत की। उन्होंने भारत के पहले राजनीतिक संगठन इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर की थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान बत्तिग्लोन आज़ाद हिंदुस्तान की स्थापना किस देश में की गई थी? Option A Japan, B Germany, C Italy, D Singapore. सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन इटली। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना उन्नीस सौ बयालीस में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान की गई थी। इसका उद्देश्य जापानी सहायता से भारत को स्वतंत्र करना था। बत्तग्लियोन आज़ाद हिंदुस्तान इकाई स्थापना इटली में जुलाई 1942 में की गई थी। मोहम्मद इकबाल सेखई इसके अध्यक्ष थे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, भारत का पहला तेल संशोधन कारखाना कौन सा है? Option A Guwahati refinery, B Visakhapatnam refinery, C है डिगबोई रिफाइनरी एंड डी है बरौनी रिफाइनरी। सही होगा हमारे यहाँ पर C option Digboi refinery. Digboi Assam की तिनसुकिया जिले में स्थित है। इस स्थान पर उन्नीसवीं शताब्दी में तेल की खोज हुई थी। डिगबोई एशिया का ऐसा एक पहला स्थान था जहां से तेल प्राप्त हुआ था। यहां पर पहला तेल शोधन कारखाना उन्नीस सौ एक में शुरू किया गया। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं, 1930 में स्वतंत्रता की घोषणा किसने ड्राफ्ट की थी? Option A Motilal Nehru, B Jawaharlal Nehru, C Mahatma Gandhi, D है सी आर दास। सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन महात्मा गांधी। पूर्ण स्वराज कांग्रेस के पूना अधिवेशन में दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में पारित किया गया, परंतु स्वतंत्रता घोषणा शपथ 26 जनवरी 1931 को ली गई। पूर्ण स्वराज की घोषणा पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा तैयार की गई थी, जबकि स्वतंत्रता की घोषणा महात्मा गांधी द्वारा तैयार की गई थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। संविधान सभा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन तो कथन पहला है, संविधान सभा के सदस्य प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते थे। दूसरा है, सीट वितरण का आधार जनसंख्या थी। तीसरा है, संविधान सभा की संरचना कैबिनेट मिशन प्लान के मुताबिक थी। तो उसके आइए ऑप्शन देखते हैं। आप पहला ऑप्शन है केवल एक और दो सही है, बी केवल दो और तीन सही है, सी है केवल एक और तीन सही है, डी है सभी सही है। सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन, केवल दो और तीन सही है। विभाजन से पहले संविधान सभा के सभी सदस्यों का चुनाव किया जा चुका था। इसकी पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई। विभाजन के बाद 14 अगस्त 1947 को संविधान सभा का गठन पुनः किया गया। इसमें कुल दो सौ निन्यानवे सदस्य थे। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हस्ताक्षर करने के अवसर पर दो सौ चौरासी सदस्य मौजूद थे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। क्रिप्स मिशन का उद्देश्य क्या था? ऑप्शन ए भारत छोड़ो आंदोलन को रोकना, बी भारतीय नेताओं को विश्व युद्ध में अंग्रेजों के साथ देने के लिए राजी करना, सी है प्रांतों में कांग्रेस सरकार को इस्तीफा वा-, वापस लेने के लिए राजी करना, डी है संविधान निर्माण की व्यवस्था। सही होगा हमारा यहाँ पर बी ऑप्शन, भारतीय नेताओं को विश्व युद्ध में अंग्रेजों का साथ देने के लिए राजी करना। मार्च 1919 के अंत में ब्रिटिश सरकार ने क्रिप्स मिशन के द्वारा भारतीय सहयोग प्राप्त करने का प्रयास किया, परंतु सरकार द्वितीय विश्व युद्ध के लिए भारत का सहयोग चाहती थी। सर स्टैफोर्ड क्रिप्स इस मिशन के अध्यक्ष थे, परंतु यह मिशन असफल रहा। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। ब्रिटिश साम्राज्य के अभिन्न अंग के रूप में भारत में भारत में जिम्मेदार सरकार की स्थापना यह नीति किस रिपोर्ट का हिस्सा थी? Option A Montagu Chelmsford report, B Motilal Nehru report, C Motilal Nehru report, D है कैबिनेट मिशन रिपोर्ट। सही होगा हमारे यहाँ पर A option Montagu Chelmsford report. Montagu Chelmsford report सुधार की शुरुआत ब्रिटिश सरकार ने भारत में स्वशासन के लिए की थी। मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट 1918 में पेश की गई थी। यह रिपोर्ट भारत सरकार अधिनियम 1919 का आधार भी बनी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं।
ब्रिटिश सरकार के देसी रियासतों के संबंध के बारे में किस रिपोर्ट में कहा गया था कि सर्वोच्च सत्ता सर्वोच्च रहनी चाहिए? ऑप्शन ए हंटर आयोग रिपोर्ट, बी स्ट्रो स्ट्राचे आयोग रिपोर्ट, बी है सी ऑप्शन है बटलर आयोग रिपोर्ट, सी है कैंपबेल आयोग रिपोर्ट। सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन बटलर आयोग रिपोर्ट। इस तीन सदस्यीय समिति की अध्यक्षता हारकोर्ट ने की। इसका गठन 16 दिसंबर 1927 को किया गया था। इसका उद्देश्य भारतीय देसी रियासतों और सर्वोच्च सत्ता के संबंधों का अध्ययन करना था। इस समिति द्वारा निष्कर्ष निकला निकाला गया कि गवर्नर जनरल के बजाय वायसराय को ब्रिटिश सरकार के प्रतिनिधि के रूप में कार्य करना चाहिए। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में कौन बंगाली नाटक का पथ प्रदर्शक था? Option A Bankim Chandra Chatterjee, B Michael Madhu Madhusudan Dutta, C है माइकल मधुसूदन दत्ता और डी ऑप्शन है औरोबिंदो घोष। सही होगा हमारे यहाँ पर C option Michael Madhusudan Dutta. Clear है, नेक्स्ट देखते हैं। राष्ट्रगान जन गण मन पहली बार कब गाया गया? ऑप्शन ए कलकत्ता 1911, बी कलकत्ता 1912, सी दिल्ली 1911 एंड डी ऑप्शन है दिल्ली 1911। दिल्ली उन्नीस तो सही होगा हमारे यहाँ पर ए ऑप्शन कलकत्ता 1911। भारत का राष्ट्रीय गान सबसे पहले 27 दिसंबर 1911 को सबसे पहले कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। संविधान सभा द्वारा 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान को स्वीकृत किया गया था। इसे रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा था। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। किस घटना के दौरान बाल गंगाधर तिलक को लोकमान्य का उप, उपनाम दिया गया? ऑप्शन ए होम रूल आंदोलन, बी सूरत विभाजन, सी स्वदेशी आंदोलन, डी ऑप्शन है 1908 में उनकी गिरफ्तारी। सही होगा हमारे यहाँ पर ए ऑप्शन होम रूल आंदोलन। होम रूल आंदोलन के दौरान बाल गंगाधर तिलक को काफी प्रसिद्धि मिली, जिस कारण उन्हें लोकमान्य की उपाधि भी मिली थी। अप्रैल 1916 में उन्होंने होम रूल लीग की स्थापना की थी। इस आंदोलन का मुख्य उद्देश्य भारत में स्वराज स्थापित करना था। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से किस भारतीय राजकुमार में भारत और विदेशों में क्रांतिकारी आंदोलन में सक्रिय रूप से भाग लिया? ऑप्शन ए राजा अर, अरिंदमन सिंह, बी राजा हरि सिंह, सी राजा राज राजा कुमार सिंह, डी ऑप्शन है राजा महेंद्र प्रताप। सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन राजा महेंद्र प्रताप। राजा महेंद्र प्रताप स्वतंत्रता सेनानी, पत्रकार, लेखक व क्रांतिकारी थे। उन्होंने प्रेम और निर्बल सेवक नामक दो समाचार पत्र शुरू किए। 1915 में उन्होंने अफगानिस्तान में भारत के बाहर पहली निर्वासित सरकार शुरू की। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं।
कर्जन विली की हत्या मदनलाल ढींगरा ने लंदन में की थी। कर्जन विली क्या थे? ऑप्शन ए भारत सचिव, बी भारत सचिव के सलाहकार, सी कानूनी सदस्य, डी गवर्नर जनरल। सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन भारतीय सचिव के सलाहकार। मदनलाल ढींगरा ढींगना ढींगरा ने 1 जुलाई 1909 को कर्जन विल्ली की हत्या की थी। कर्जन विल्ली भारत सचिव का कानूनी सलाहकार था। भारतीयों पर की गई अत्याचारों का प्रतिशोध लेने के लिए मदनलाल ढींगरा ने उनकी हत्या की थी। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं। सबसे पुराने बंगाली दैनिक अखबार बासुमती का संपादन किसके द्वारा किया जाता था? Option A Anand Mohan Bose, B Surya Sen, C है बारिंद्र कुमार घोष, डी है विनायक दामोदर सावरकर। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन बारिंद्र कुमार घोष। बारिंद्र कुमार घोष का जन्म लंदन में 5 जनवरी 1880 को हुआ था। महान क्रांतिकारी औरोबिंदो घोष उनके छोटे भाई थे। स्वदेशी का प्रचार प्रसार करने के लिए उन्होंने जुगांतर नामक साप्ताहिक बंगाली पत्रिका की शुरुआत की। अलीपुर बम केस में उन्हें मृत्युदंड दिया गया था, परंतु बाद में उनकी सजा को कम करके आजीवन कारावास कर दिया गया और उन्हें अंडमान की सेलुलर जेल में 1909 में भेजा गया था। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित कथन किसके द्वारा कहा गया था? वर्तमान में भारत में एक चीज सीखने की आवश्यकता है कि किस प्रकार मरें और यह जानने के एकमात्र तरीका स्वयं मरना है, इसलिए मैं शहादत की महिमा में मरना चाहूँगा। Option A Aurobindo Ghosh, B Khudiram Bose, C Chandrashekhar Azad, D है मदनलाल ढींगरा। सही होगा हमारा यहाँ पर डी ऑप्शन, जो कि क्या है, मदनलाल ढींगरा। मदनलाल ढींगरा का जन्म अमृतसर में हुआ था। पढ़ाई करने के लिए वे इंग्लैंड गए थे। वहां से वे भारतीय क्रांतिकारी श्यामजी कृष्ण वर्मा और विनायक दामोदर सावरकर के संपर्क में आए। उन्होंने भारत सचिव के सलाहकार कर्जन विल्ले की हत्या की थी, जिस कारण उन्हें मृत्युदंड दिया गया था। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। प्रसिद्ध पुस्तक गुलामगिरी के लेखक कौन है? Option A Bhimrao Ambedkar, B Narayan Guru, C Jyotiba Phule and D है एम पी पिल्लई। सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन ज्योतिबा फुले। ज्योतिबा फुले का जन्म पुणे में हुआ था। उन्होंने अपनी पुस्तक अमेरिका में दास प्रथा को समर्पित की थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। 1920 के विशेष अधिवेशन में असहयोग प्रस्ताव किसके अध्यक्षता में पारित किया गया था? Option A C R Das, B Bipin Chandra Pal, C option है लाला लाजपत राय, डी है मोतीलाल नेहरू। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन लाला लाजपत राय।
1920 में कांग्रेस के विशेष अधिवेशन में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव प्रस्तुत किया। लाला लाजपत राय इस अधिवेशन के अध्यक्ष थे। यह आंदोलन दो मुख्य कारणों से शुरू किया गया था: खिलाफत आंदोलन के प्रति ब्रिटिश सरकार का रवैया और पंजाब में निरपराध लोगों की रक्षा करने में सरकार की असफलता। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। सौ वर्ष पहले गदर पार्टी को अमेरिका के किस शहर में लॉन्च किया गया था? Option A Chicago, B San Francisco, D है ओरेगन सिटी एंड डी है न्यूयॉर्क। सही होगा हमारे यहाँ पर B option San Francisco. Hindustan Ghadar party की स्थापना 1913 में की गई थी। इस पार्टी ने उत्तरी कैलिफोर्निया में 436 हिल स्ट्रीट में अपना कार्य शुरू किया। इस स्थान के बाद में युगांतर आश्रम के नाम से जाना जाने लगा। 1913 से 17 के बीच इस स्थान पर क्रांतिकारी सक्रिय थे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नाटक बहुविवाह प्रथा पर आधारित था? ऑप्शन ए भानुमति चित्ताविकास, बी है कुलीन कुला सर्वासा, सी है विधवा विवाह, डी है नव नाटक। सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन कुलीन कुला सर्वासा। एक सामाजिक व्यंग था, इसमें बहुविवाह की प्रथा पर कटाक्ष किया गया था। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। घुटनों के बल बैठकर मैंने रोटी मांगी और मुझे पत्थर मिले, यह कथन महात्मा गांधी ने किस आंदोलन के दौरान कहा था? ऑप्शन ए खिलाफत आंदोलन, बी असहयोग आंदोलन, सी है दांडी मार्च, डी है भारत छोड़ो आंदोलन। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन दांडी मार्च। दांडी मार्च को नमक सत्याग्रह भी कहा जा गया जाता है। इस यात्रा की शुरुआत अहमदाबाद में साबरमती आश्रम से हुई। तत्पश्चात दांडी नामक स्थान पर नमक बनाकर गांधी ने नमक कानून तोड़ा। इस यात्रा की शुरुआत 12 मार्च 1930 को हुई थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान अंग्रेजों ने भारतीय नेताओं को गिरफ्तार करने के लिए कौन सा ऑपरेशन चलाया? Option A operation rinderpest, B operation zero hour, C है ऑपरेशन थंडरबोल्ट, डी है ऑपरेशन ब्लू स्टार। सही होगा हमारे यहाँ पर C option operation thunderbolt. Clear है? भारत छोड़ो आंदोलन अथवा अगस्त आंदोलन सविनय अवज्ञा आंदोलन था। इसकी शुरुआत अगस्त 1942 में की गई थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। 1931 के कराची अधिवेशन में मौलिक अधिकारों का ड्राफ्ट किसने तैयार किया था? Option A Jawaharlal Nehru, B Acharya Narendra Dev, C है सुभाष चंद्र बोस, डी है मौलाना अबुल कलाम आजाद। सही होगा हमारा यहाँ पर ए ऑप्शन जवाहरलाल नेहरू। 1931 में कांग्रेस की बैठक कराची में हुई। इस बैठक की अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की थी। इस अधिवेशन में मौलिक अधिकार और राष्ट्रीय आर्थिक प्रोग्राम पर प्रस्ताव पारित किए गए। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं।
निम्नलिखित में से किस बंगाली लेखक ने हिंदी को भारत की राष्ट्रभाषा बनाने का सुझाव दिया था? Option A Bhudev Mukherjee, B Dinabandhu Mitra, C है मधुसूदन दत्ता, डी है काली प्रसन्न सिन्हा। सही होगा हमारा यहाँ पर ए ऑप्शन भूदेव मुखर्जी। भूदेव मुखर्जी प्रसिद्ध प्रसिद्ध शिक्षाविद और लेखक थे। बिहार के विद्यालयों में नागरी लिपि शुरू करने में उनका योगदान महत्वपूर्ण था। हिंदी और नगरी लिपि का प्रसार करने के लिए उन्होंने अठारह सौ तिरानबे में नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना की थी। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय क्रांतिकारियों की माता किसे कहा जाता है? Option A Annie Besant, B Sarojini Naidu, C madam Cama and D है उषा मेहता। सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन मैडम कामा। भीकाजी कामा का जन्म 24 सितंबर 1861 को बॉम्बे में हुआ था। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में के लिए उन्हें भारतीय क्रांतिकारियों की माता कहा जाता है। उन्हें भारत के पहले तिरंगे झंडे के निर्माण का श्रेय दिया जाता है। इस झंडे में हरा, केसरिया और लाल रंग था। इस पर वंदे मातरम लिखा हुआ था। तेरह अगस्त 1936 में उनकी मृत्यु हो गई। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। हिंदू महासभा का आयोजन सबसे पहले 1914 में पहली बार किस स्थान पर किया गया? Option A Haridwar, B Allahabad, C Varanasi, D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही होगा हमारा यहाँ पर ए ऑप्शन हरिद्वार। हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में मदन मोहन मालवीय ने की थी। यह संगठन आर्य समाज व अन्य संगठनों के साथ कार्य करता था। यह 1925 में गठित किए राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से जुड़ा हुआ था। पहला हिंदू महासभा सम्मेलन 1915 में हरिद्वार में हुआ था। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। उन्नीस सौ उनतालीस में कांग्रेस के त्रिपुरी अधिवेशन में कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? Option A Acharya Narendra Dev, B Sharat Chandra Bose, C Subhash Chandra Bose, D Maulana Abul Kalam Azad. सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन सुभाष चंद्र बोस। कांग्रेस के बावनवें अधिवेशन में सुभाष चंद्र बोस को पुनः कांग्रेस का अध्यक्ष चुना गया। चुनाव में उन्होंने महात्मा गांधी के प्रतिनिधि पट्टभिरामैया को हराया। उन्होंने पूर्ण स्वराज पर बल दिया। अप्रैल उन्नीस सौ उनतालीस में उन्होंने इस पद से इस्तीफा दे दिया। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत विभाजन के विरोध में तीन जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किसने काला दिवस के रूप में मनाया? Option A Congress forward bloc, B option A है कांग्रेस, बी है forward bloc and C option है हिंदू महासभा, डी है भारतीय साम्यवादी पार्टी। सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन हिंदू महासभा। क्लियर है? हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में मदन मोहन मालवीय ने की थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं।
मुस्लिम लीग के पहले अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन ए नवाब विकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन, बी है मियां अब्दुल अजीज, सी है हिदायत हुसैन खान, डी है मोहम्मद अली जिन्नाह। सही होगा हमारे यहाँ पर ए ऑप्शन नवाब विकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में ढाका में की गई थी। इसकी स्थापना में आगा खान तृतीय की भूमिका महत्वपूर्ण थी। नवाब विकार उल मुल्क मुश्ताक हुसैन मुस्लिम लीग के संस्थापकों में से एक थे। उन्हें अलीगढ़ आंदोलनों के लिए जाना जाता है। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। ग्रीष्मकाल की आंधी की तरह मेरठ विद्रोह की अनपेक्षित और बेहद छोटा था, यह कथन किसके द्वारा कहा गया था? Option A S N Sen, B है आर सी मजूमदार, सी है एस बी चौधरी, डी है विनायक दामोदर साव सावरकर। सही होगा हमारा यहाँ पर A option S N Sen. Surendranath Sen ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में ग्रीष्मकालीन आंधी ग्रीष्मकालीन आंधी की तरह बताया जो अनपेक्षित और छोटी होती है। उन्होंने भारतीय इतिहास विशेषकर मराठा इतिहास के बारे में काफ़ी पुस्तकें लिखी। अठारह सौ सत्तावन के आंदोलन के बारे में लिखने के लिए भारत सरकार ने उन्हें निर्देश दिया था। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। कंपनी शासन के दौरान विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किसके द्वारा तैयार किया गया था? Option A Lord Canning, B Lord Dalhousie, C Lord Hardinge, D है उपरोक्त में से कोई नहीं। सही होगा हमारे यहाँ पर B option Lord Dalhousie. Hindu विधवा पुनर्विवाह अधिनियम 1856 को 25 जुलाई 1856 को लागू किया गया था। इस अधिनियम में एक द्वारा विधवा पुनर्विवाह को कानूनी मान्यता मिली। इस अधिनियम को लॉर्ड डलहौजी द्वारा ड्राफ्ट किया गया था। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। अलीनगर की संधि पर कब हस्ताक्षर किए गए? ऑप्शन ए फरवरी सत्रह सौ छप्पन, बी सितंबर सत्रह सौ छप्पन एंड सी है सत फरवरी सत्रह सौ सत्तावन एंड डी है अप्रैल सत्रह सौ सत्तावन। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन फरवरी सत्रह सौ सत्तावन। नौ फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को अलीनगर की संधि पर रॉबर्ट क्लाइव और बंगाल के नवाब मिर्जा मोहम्मद सिराजुद्दौला ने हस्ताक्षर किए। इस संधि के द्वारा अंग्रेजों को अपने सिक्के जारी करने का अधिकार प्रदान किया गया। यह संधि प्लासी की लड़ाई का परिणाम था। क्लियर, नेक्स्ट देखते हैं। ए ओ ह्यूम की जीवनी किसके द्वारा लिखी गई थी? Option A W Wedderburn, B है लॉर्ड डफरिन, सी है जे चार्ल्स, डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। सही होगा हमारे यहाँ पर A option W Wedderburn. Sir William Wedderburn Bharat में कार्यरत सिविल सेवक थे। उन्होंने 1912 में कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम की जीवनी लिखी थी। क्लियर, नेक्स्ट देखते हैं।
भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान सविनय अवज्ञा आंदोलन में गांधी जी के सबसे बड़े समर्थक कौन थे? Option A Ram Manohar Lohia, B Sardar Vallabh Bhai Patel, C है सुभाष चंद्र बोस, डी है जयप्रकाश नारायण। सही होगा हमारे यहाँ पर B option Sardar Vallabh Bhai Patel. Clear. Next देखते हैं, भारत के अंग्रेजी भाषा को निर्देश का माध्यम कब बनाया गया था? ऑप्शन ए 1844, बी 1835, सी 1833, डी है 1813। सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन 1835। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण का पिता किसे माना जाता है? Option A Abdul Latif, B Mirza Ghulam Ahmad, C है मोहम्मद कासिम, बी है रशीद अहमद गंगोही। सही होगा हमारा यहाँ पर A option Abdul Latif. Clear है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा नेता असहयोग आंदोलन का हिस्सा नहीं था? Option A M A Ansari, B Mohammad Ali Jinnah, C Abul Kalam Azad, D है हाकिम अजमल खान। सही होगा हमारा यहाँ पर B option Mohammad Ali Jinnah. Clear है। असहयोग आंदोलन की शुरुआत 1920 से 22 के बीच हुई। इसमें इसका नेतृत्व गांधी जी द्वारा किया गया। बाल गंगाधर तिलक, विपिन चंद्र पाल, मोहम्मद अली जिन्ना और एनी बेसेंट ने इस विचार का विरोध किया था। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? Option A doctor Bhimrao Ambedkar, B है जे बी कृपलानी, सी है हाकिम अजमल खान, डी है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सही होगा हमारा यहाँ पर D option doctor Rajendra Prasad. Rajendra Prasad संविधान सभा की झंडा समिति तदर्थ समिति के अध्यक्ष थे। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को कांग्रेस के झंडे में थोड़ा सा बदलाव करके उसे राष्ट्रीय ध्वज के रूप में स्वीकार किया गया। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, कृषक आंदोलन बिजौलिया किस वर्तमान राज्य से संबंधित है? Option A Kerala, B Assam, C Odisha, D Rajasthan. सही होगा हमारा यहाँ पर D option Rajasthan. Clear. Next देखते हैं, भाषाई आधार पर बनाया जाने वाला पहला राज्य कौन था? Option A Madras, B Andhra Pradesh, C Andhra राज्य, डी है गुजरात। सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन आंध्र राज्य। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, सहायक गठबंधन स्वीकार करने वाले अंतिम मराठा प्रमुख कौन थे? Option A Gaikwad, B Scindia, C Holkar, D Bhosle. सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन होलकर। सहायक गठबंधन की शुरुआत लॉर्ड वेलेस्ले ने की थी। वे सत्रह सौ अट्ठानबे से 1805 तक ब्रिटिश गवर्नर जनरल थे। हैदराबाद सहायक गठबंधन में शामिल होने वाली पहली रियासत थी। पेशवा 1802 में, सिंधिया 1804, गायकवाड़ 1805 और भोसले 1806 और होलकर 1818 सहायक गठबंधन में शामिल हुए। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, सर्वप्रथम किसने अंग्रेजी में पहली भारतीय रचना रची? Option A Kashi Prasad Ghosh, B Ramchandra Vidya Vagish, C है Krishna Mohan Banerjee and D option है हरिहरानंद। सही होगा हमारे यहाँ पर ए ऑप्शन काशी प्रसाद घोष। काशी प्रसाद ने अंग्रेजी में पहली भारतीय कविता लिखी द शायर तथा अन्य कविताओं को 1830 में प्रकाशित की गई थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। बहादुर शाह जफर के संदर्भ में कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन ए वे साम्राज्य के बिना सम्राट थे, बी ऑप्शन है वे बिना युद्ध अनुभव के योद्धा थे, सी है हसन अस्करी उनके आध्यात्मिक गुरु थे, डी है अठारह सौ पैंतालीस में उनका राज्याभिषेक हुआ। सही है हमारा डी ऑप्शन 1845 में उनका राज्याभिषेक हुआ। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। फतेह चंद को जगत सेठ की उपाधि किसने दी थी? Option A Ali Vardi Khan, B है सिराजुद्दौला, डी है Mir Jafar, D C D option है मोहम्मद शाह। सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन मोहम्मद शाह। फतेह चंद मानिक चंद के दत्तक पुत्र थे। उन्होंने मुगल सम्राट फर्रुखसियार सेठ की उपाधि हासिल की थी। मुगल सम्राट मोहम्मद सेठ ने उन्हें जगत सेठ की उपाधि दी थी। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। 1909 में गांधी जी द्वारा लिखित पुस्तक हिंद स्वराज किस भाषा में लिखी गई थी? Option A Hindi, B Urdu, C Gujarati, D अंग्रेजी। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन गुजराती। यह पुस्तक 1909 में गांधी जी द्वारा गुजराती भाषा में लिखी गई थी। इस पुस्तक में उन्होंने स्वराज और आधुनिक सभ्यता पर प्रकाश डाला है। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। शिवाजी का अष्टप्रधान में कौन शामिल नहीं था? Option A Sumant, B मुजम मजुमदार, सी है वाकिया नाविस, डी है वकील। सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन वकील। अष्टप्रधान में प्रधानमंत्री, आमित, सचिव, मंत्री, सेनापति, सुमंत, न्यायाधीश और पंडित राव शामिल थे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। चौथ एकत्रित करने का मुख्य कारण क्या था? ऑप्शन ए आय स्रोत में वृद्धि करना, बी क्षेत्रों का विस्तार, सी है राजनीतिक प्रभाव को सुदृढ़ करना, डी है मुस्लिम शासकों के विरोध के कारण। सही होगा हमारा यहाँ पर ए ऑप्शन आय स्रोत में वृद्धि करना। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं। चार्ल्स द्वितीय ने बॉम्बे को किस वर्ष ईस्ट इंडिया कंपनी को दिया था? ऑप्शन ए सोलह सौ बासठ, बी सोलह सौ चौंसठ, सी सोलह सौ छियासठ, डी है सोलह सौ अड़सठ। सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन सोलह सौ अड़सठ। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। अकबर से गुजरात में व्यापार के लिए फरमान प्राप्त करने के प्रयास किस अंग्रेज व्यक्ति ने किया था? Option A Ralph Fitch, B John Mildenhall, C है सर थॉमस रो, डी है थॉमस स्टीफन। सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन जॉन मिल्टन हॉल। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। डच सबसे पहले वर्तमान उड़ीसा में किस स्थान पर बसे? Option A Calcutta, B Chinsurah, C Pipli, D Balasore. सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन पिपली। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। किस संधि के द्वारा अंग्रेजों ने बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी अधिकार प्राप्त किए? Option A Alinagar, B Faizabad, C Allahabad, D Banaras. सही होगा हमारा सी ऑप्शन इलाहाबाद। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। पेशवा ने अंग्रेजों की सहायक गठबंधन को किस संधि के द्वारा स्वीकार किया? ऑप्शन ए पुरंदर की संधि, एंड बी ऑप्शन है बसाई की संधि, सी है सालबई की संधि, डी है सुरजी अर्जुन गांठ की संधि। सही होगा हमारा यहाँ पर बी ऑप्शन बसाई की संधि। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। अंग्रेजों की सहायक गठबंधन की नीति का पहला शिकार कौन बना? Option A Awadh, B Mewar, C Mysore, D Hyderabad. सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन हैदराबाद। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने सरसंघ चालक कौन होता है? ऑप्शन ए आरएसएस अध्यक्ष, बी आरएसएस प्रांत अध्यक्ष, सी है आरएसएस क्षेत्रीय अध्यक्ष, डी है इनमें से कोई नहीं। सही होगा हमारे यहाँ पर ए ऑप्शन आरएसएस अध्यक्ष। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। यह कथन किसे कहा था, किसने कहा था कि अंग्रेजों ने बंगाल में 1765 से 1772 के बीच लुटेरों का राज्य स्थापित किया? Option A G W Forrest, B Lord Macaulay, C A K M Panikkar, D है नंदलाल चटर्जी। सही होगा हमारे यहाँ पर C option K M Panikkar. K M Panikkar एक पत्रकार, विद्वान, इतिहासकार और कूटनीतिज्ञ थे। उपरोक्त कथन उन्होंने 1780 के दशक में ब्रिटिश के बारे में लिखा था। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। अवध को किस आधार पर ब्रिटिश क्षेत्र में अपरिग्रहित किया गया था? ऑप्शन ए व्या, व्यापकत का सिद्धांत, बी है कथित कुशासन, सी है अनुदान का भुगतान न करने के कारण, डी है विदेशी शक्तियों के साथ संपर्क। सही होगा हमारा यहाँ पर बी ऑप्शन कथित कुशासन। अवध एकमात्र ऐसी भारतीय रियासत थी जिसका अधिग्रहण कथित कुशासन के आधार पर किया गया था। अवध पर फरवरी 1856 में कब्जा किया गया। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से किस देशी रियासत को व्यपगत के सिद्धांत के अंतर्गत अधिग्रहित नहीं किया गया था? Option A Satara, B Punjab, C Jhansi, D Karauli. सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन पंजाब। व्यपगत सिद्धांत के तहत सतारा, सबलपुर, करौली और झांसी को अधिग्रहण किया गया था। यह सिद्धांत लॉर्ड डलहौजी द्वारा प्रतिपादित किया गया था। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं।
निम्नलिखित में से किस विधेयक के द्वारा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की व्यापारिक गतिविधियों को समाप्त कर दी गई? Option A Pitt's India act सत्रह सौ चौरासी, बी है चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस, सी है चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेरह, डी है भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन। सही होगा हमारा यहाँ पर बी ऑप्शन चार्टर अधिनियम अठारह सौ तैंतीस। क्लियर, नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित घटनाओं का सही क्रम बताएं। ऑप्शन ए मैकडोनेल आयोग, दूसरा है पहला औद्योगिक आयोग, तीसरा है पहला वित्त आयोग। Option A one two and three, B है two three one, C two one three, D है वन थ्री टू। सही होगा हमारा यहाँ पर A option one two three. McDonnell आयोग का गठन 1901 में लॉर्ड कर्जन द्वारा किया गया था। पहला औद्योगिक आयोग 1916 में गठित किया गया था। इस आयोग ने 1918 में अपनी रिपोर्ट सौंपी थी। पहले वित्त आयोग का गठन 1919 में की गई थी। इस आयोग ने कुछ विशिष्ट उद्योगों का शुल्क से संरक्षण करने की सिफारिश की थी। क्लियर, नेक्स्ट देखते हैं। राजस्व बंदोबस्त की महलवाड़ी व्यवस्था की शुरुआत किस स्थान से हुई? Option A Bengal, B Bombay, C Madras, D उत्तर पश्चिमी प्रांत। सही होगा हमारा यहाँ पर डी ऑप्शन उत्तर पश्चिमी प्रांत। क्लियर, नेक्स्ट देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का सर्वाधिक प्रभाव किस राज्य में था? Option A Punjab, B Maharashtra, C Awadh, D Madras. सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन अवध। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। बंगाल के विभाजन को किसने रद्द किया था? Option A Lord Curzon, B Lord Minto, C Lord Hardinge and D option है लॉर्ड चेम्सफोर्ड। तो सही होगा हमारा इसमें सी ऑप्शन लॉर्ड हार्डिंग। बंगाल के विभाजन की घोषणा 19 जुलाई 1905 को की गई थी, जबकि विभाजन 16 अक्टूबर को हुआ था। उस समय लॉर्ड कर्जन भारत के वायसराय थे। लॉर्ड हार्डिंग ने 1911 में बंगाल के विभाजन को रद्द किया था। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। सामाजिक पुनर्जागरण से संबंधित कुमारन असन वर्तमान में किस वर्तमान राज्य से थे? Option A Kerala, B Tamil Nadu, C Andhra Pradesh, D उपरोक्त में से कोई नहीं। सही होगा हमारे यहाँ पर ए ऑप्शन केरल। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच बेहतर संबंध किस समय काल में रहे? ऑप्शन ए 1906 से 1916, बी 1916 से 1922, डी सी ऑप्शन है 1922 से 1928, डी ऑप्शन है 1928 से 1934। सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन 1916 से 1922। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला कौन थी? Option A Rajkumari Amrit Kaur, B Vijayalakshmi Pandit, C है अरुणा आसिफ अली, डी है सरोजिनी नायडू। सही होगा हमारे यहाँ पर D option Sarojini Naidu. Clear है, नेक्स्ट देखते हैं।
भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के संदर्भ में निम्नलिखित में निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए। पहली है गांधी इरविन समझौता, दूसरा है पूना समझौता, तीसरा है कांग्रेस का कराची अधिवेशन, डी चौथा है व्यक्तिगत सत्याग्रह। उपरोक्त घटनाओं का सही क्रम बताएं तो ऑप्शन ए है one two one three two four, B है two three four one, C है three four two one, D है फोर थ्री टू वन। तो इसमें सही होगा हमारा A option one three two four. Clear है। नेक्स्ट देखते हैं। Springing tiger a study of a revolutionary किसकी जीवनी है? Option A Bhagat Singh, B Chandrashekhar Azad, C Subhash Chandra Bose, D है श्यामजी कृष्ण वर्मा। सही होगा हमारा यहाँ पर C option Subhash Chandra Bose. Clear है। नेक्स्ट देखते हैं। दूसरा गोल में सम्मेलन लंदन में किस स्थान पर आयोजित किया गया था? Option A Saint James Palace, B Kingsley Palace, C है बकिंघम पैलेस, डी है टेन डाउनिंग स्ट्रीट। सही होगा हमारे यहाँ पर A option Saint James Palace. Clear है। नेक्स्ट देखते हैं। शाहजहां के दरबार में जाने वाला पुर्तगाली यात्री कौन था जिसे तख्त ए ताउस का विवरण किया था? Option A Jean Baptiste Tavernier, B है गैरोनिमो वेरोनेओ, सी है Pierre Jean Groselle and D option है जीन पॉल दुबोइस। सही होगा हमारे यहाँ पर A option Jean Baptiste Tavernier. Clear. Next देखते हैं। निम्नलिखित में से किस अवसर पर बॉम्बे को पुर्तगालियों ने अंग्रेजों को सौंपा था? ऑप्शन ए स्पेन के नियंत्रण नियंत्रण से पुर्तगाल की आज़ादी, बी है चार्ल्स द्वितीय का पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन ऑफ ब्रिगांजा से विवाह, सी है अठारह सौ अट्ठावन में ब्रिटेन के हाथों स्पेन की हार, एंड सी डी ऑप्शन है अठारह सोलह सौ तीस को मैड्रिड की संधि। सही होगा हमारा यहाँ पर बी ऑप्शन, बी ऑप्शन हमारा सही होगा। चार्ल्स द्वितीय का पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन ऑफ ब्रिगांजा से विवाह। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं। सोलह सौ तेरह में सूरत में कारखाना स्थापित करने के लिए किसने जहांगीर को राजी किया? ऑप्शन ए अंग्रेजों और पुर्तगालियों के बीच समझौता, बी है पुर्तगालियों को बाहर करने के लिए मुगल सम्राट को नौसैनिक सहायक की पेशकश, सी है नूरजहां को रिश्वत, एंड डी ऑप्शन है अंग्रेजों के हाथ पुर्तगाली नौसेना की हार। तो सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन, अंग्रेजों के हाथों पुर्तगाली नौसेना की हार। क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं।
भारत में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की पहली प्रेसिडेंसी कौन सी थी? Option A Madras, B Machilipatnam, C है सूरत, डी है हुगली। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन सूरत। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर के आंग्ल मैसूर युद्ध से ठीक पहले हैदर अली के विरुद्ध त्रिकोणीय गठबंधन में कौन जुड़ा था? पहला अंग्रेज, दूसरा हैदराबाद का निजाम, तीसरा है मराठा, चौथा है त्रावणकोर का राजा। सही ऑप्शन पहला ऑप्शन है ए है वन टू थ्री, बी है वन थ्री फोर, सी है one two four and D option है टू थ्री फोर। सही होगा हमारे यहाँ पर ए ऑप्शन, सॉरी ऑप्शन है हमारे यहाँ, तो सही होगा हमारे यहाँ पर A option one two three. सत्रह सौ छियासठ में हैदर अली के विरुद्ध ब्रिटिश मराठा और हैदराबाद के निजाम एक हो गए। सत्रह सौ अड़सठ में मराठाओं और हैदराबाद के निजाम द्वारा साथ छोड़ने के बाद अंग्रेजों को अकेले हैदर अली से लड़ना पड़ा। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। व्यपगत के सिद्धांत के द्वारा निम्नलिखित में से किस क्षेत्र को अंग्रेजों ने अधिग्रहित नहीं किया था? Option A Satara, B Nagpur, C Jhansi, D Mysore. सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन मैसूर। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व लखनऊ से किसने किया था? तात्या टोपे, ए ऑप्शन है मौलवी अहमदुल्लाह शाह, बी ऑप्शन है बिरजिस कादिर, सी है बेगम हजरत महल, डी है तात्या टोपे। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन बेगम हजरत महल। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। मानवता के लिए एक धर्म, एक जाति और एक ईश्वर का सिद्धांत किसने दिया था? Option A Jyotiba Phule, B Vivekananda, C C option है श्री नारायण गुरु, डी है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। सही होगा हमारे यहाँ पर C option Shri Narayan Guru. Clear है, नेक्स्ट देखते हैं। भारत में पश्चिमी शिक्षा का मैग्ना मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? मैं मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? सही ऑप्शन ए है पब्लिक इंस्ट्रक्शन समिति की रिपोर्ट अठारह सौ तेईस, सी बी ऑप्शन है चार्टर अधिनियम अठारह सौ तेईस, सी है हंटर आयोग की रिपोर्ट अठारह सौ बासठ, डी है वुड्स डिस्पैच अठारह सौ चौवन। सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन वुड्स डिस्पैच अठारह सौ चौवन। अठारह सौ चौवन में वुड्स डिस्पैच के द्वारा भारतीय शिक्षा प्रणाली की नींव रखी गई। इसमें बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास में विश्वविद्यालय की व्यवस्था की गई। वुड्स डिस्पैच को भारत में अंग्रेजी शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। अठारह सौ चौंसठ में मद्रास में वेद समाज की स्थापना किसने की? Option A Keshav Chandra Sen, B Lokhitwadi, C है शिवनाथ शास्त्री, डी है देवेंद्रनाथ टैगोर। सही होगा हमारे यहाँ पर A option Keshav Chandra Sen. Clear, next देखते हैं। उन्नीस सौ बाईस में भील सेवा मारन की स्थापना किसने की थी? Option A Narayan Malhar Joshi, B है Amritlal Vithaldas Thakkar and C option है ज्योतिबा फूले, डी है बाबा आमटे। सही होगा हमारा यहाँ पर बी ऑप्शन अमृतलाल विठलदास ठक्कर। अमृतलाल विठल विठलदास को ठक्कर बापा भी कहा जाता था। वे प्रसिद्ध समाज सेवक थे। उन्होंने गुजरात में जनजातीय लोगों की सहायता के लिए काफी कार्य किया। 1922 में उन्होंने भील सेवा मंडल की स्थापना की। नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से 1912 में दिल्ली षड्यंत्र किसने किसके द्वारा रचा गया था? Option A Rash Behari Bose, B Bhai Parmanand, C है सचिंद्रनाथ सान्याल एंड डी ऑप्शन है सोहनलाल पाठक। सही होगा हमारा यहाँ पर A option Rash Behari Bose. Clear है, नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से गांधी ने पहला अनशन किस आंदोलन के लिए किया था? ऑप्शन ए खेड़ा सत्याग्रह, बी है चंपारण सत्याग्रह, सी है अहमदाबाद मिल्स हड़ताल एंड डी है जलियांवाला बाग हत्याकांड। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन अहमदाबाद मिल हड़ताल। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेता कौन थे? ऑप्शन ए सैयद अहमद खान और आगा खान, बी है मोहम्मद अली और शौकत अली, सी ऑप्शन है मोहम्मद इकबाल और सलीमुल्लाह खान एंड डी ऑप्शन है मोहम्मद अली जिन्ना और सिकंदर हयात खान। सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन मोहम्मद अली और शौकत अली। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन 1919 किस स्थान पर आयोजित किया गया था? Option A Lucknow, B Delhi, C Aligarh, D Porbandar. सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन दिल्ली। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। झंडा सत्याग्रह के लिए किस शहर को जाना जाता है? Option A Kanpur, B Nagpur, C Nainital, D Bhopal. सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन नागपुर। 18 जून 1923 को झंडा दिवस के रूप में मनाने के बाद झंडा सत्याग्रह शुरू हुआ था। इस सत्याग्रह का नारा नागपुर चलो था। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। अलीपुर षड्यंत्र केस में औरबिंदो घोष का बचाव किसने किया था? Option A Tej Bahadur Sapru, B Motilal Nehru, C Jawaharlal Nehru, D Chittaranjan Das. सही होगा हमारा पर D option Chittaranjan Das. Clear, next देखते हैं। 1907 में कांग्रेस का विभाजन गर्म दल और नर्म दल में किस अधिवेशन में हुआ था? Option A Surat, B Calcutta, C Nagpur, D Madras. सही होगा हमारे यहाँ पर ए ऑप्शन सूरत। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय राजनीति का ग्रैंड ओल्ड मैन किसे कहा जाता है? Option A Bipin Chandra Pal, B Dadabhai Naoroji, C Surendranath Banerjee, D है रास बिहारी बोस। सही होगा हमारे यहाँ पर B option Dadabhai Naoroji. Clear, next देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा क्रांतिकारी संगठन गुप्त रूप से काम करता था? Option A Abhinav Bharat, B Mitra Mela, C है गदर पार्टी, डी है अनुशीलन समिति। सही होगा हमारा यहाँ पर डी ऑप्शन अनुशीलन समिति। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं।
आईएनए ट्रायल निम्नलिखित में से किस स्थान पर हुआ था? ऑप्शन ए कलकत्ता उच्च न्यायालय, बी सर्वोच्च न्यायालय, सी है संघीय अदालत, डी है लाल किला। सही होगा हमारे यहाँ पर D option Lal Qila. Indian National Army के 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 सहगल, शाहनवाज खान और गुरबख्श सिंह ढिल्लों पर लाल किला में नवंबर 1945 में ट्रायल शुरू हुआ। इस ट्रायल के दौरान भोला भाई देसी बचाव पक्ष के मुख्य अधिवक्ता थे। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। ब्रिटिश साम्राज्य अंदर तक सड़ चुका है, यह भ्रष्ट, दमनकारी और घटिया है। उपरोक्त कथन किसने कहा था? Option A Annie Besant, B W Digby, C है सिस्टर निवेदिता, डी है विलियम वेडरबर्न। सही होगा हमारे यहाँ पर C option sister Nivedita. Sister Nivedita Irish Scottish सामाजिक कार्यकर्ता, लेखिका व अध्यापिका थी। वे स्वामी विवेकानंद की शिष्या भी थी। क्लियर, नेक्स्ट देखते हैं। अठारह सौ छियासी में निम्नलिखित में से किस संगठन का कांग्रेस में विलय किया गया था? Option A East India Association, B Indian National Association, C है ब्रिटिश इंडियन एसोसिएशन, डी है इंडियन लीग। सही होगा हमारा यहाँ पर B option Indian National Association. Clear है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता करने वाले पहले अंग्रेज कौन थे? Option A George Yule, B Dufferin, C है W Wedderburn and D option है उपरोक्त में से कोई नहीं। सही होगा हमारे यहाँ पर A option George Yule. George Yule Scottish व्यापारी थे। वे कांग्रेस के चौथे अध्यक्ष 1888 में बने। वे कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले पहले गैर भारतीय व्यक्ति थे। क्लियर है, नेक्स्ट देखते हैं। भारतीय क्रांति का पिता किसे कहा जाता है? Option A Dadabhai Naoroji, B Gopal Krishna Gokhale, C है महात्मा गांधी, डी है बाल गंगाधर तिलक। सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन बाल गंगाधर तिलक। बाल गंगाधर तिलक 1890 में कांग्रेस में शामिल हुए। वैलेंटाइन चिरोल में उन्हें भारतीय क्रांति का पिता कहा कहा थे। तिलक ने सबसे पहले स्वराज की मांग की थी। क्लियर, नेक्स्ट देखते हैं। स्वतंत्रता के समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? Option A J B Kripalani, B Maulana Abul Kalam Azad, C doctor Rajendra Prasad, D है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। सही होगा हमारे यहाँ पर A option J B Kripalani. Acharya Jiwant Ram Bhagwan Das Kripalani स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। वे गांधीवादी, समाजवादी, पर्यावरणविद व स्वतंत्रता सेनानी भी थे। क्लियर, नेक्स्ट देखते हैं। स्वदेशी का प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पारित किया गया था? ऑप्शन ए मद्रास अधिवेशन 1903, बी बॉम्बे अधिवेशन 1904, सी है बनारस अधिवेशन 1905, डी है कलकत्ता अधिवेशन 1906। सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन कलकत्ता अधिवेशन 1906। स्वदेशी प्रस्ताव 1906 में कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में पारित किया गया था। इस अधिवेशन की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की थी। इससे पहले 1905 में बनारस अधिवेशन में ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार का प्रस्ताव पारित किया गया था। 1906 के अधिवेशन में स्वराज बहिष्कार आंदोलन, स्वदेशी और राष्ट्रीय शिक्षा के प्रस्ताव पारित किए गए थे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। महात्मा गांधी कांग्रेस के किस अधिवेशन में मात्र एक बार अध्यक्ष बने थे? Option A Allahabad, B Guwahati, C Belgaum, D है काकीनाडा। सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन बेलगाम। गांधी जी 1924 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सदस्य बेलगाम अधिवेशन में बने थे। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन ऑल इंडिया मुस्लिम लीग का संस्थापक नहीं था? Option A Nawab Mohsin ul Mulk, B Maulana Abul Kalam Azad, C Aga Khan and D option है नवाब सलीमुल्लाह खान। सही होगा हमारे यहाँ पर बी ऑप्शन मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। मुस्लिम लीग की स्थापना दिसंबर 1906 में आगा खान ने ढाका ने नवाब सलीमुल्लाह और नवाब मोहसिन उल मुल्क के नेतृत्व में की थी। मुस्लिम लीग ने बंगाल के विभाजन का समर्थन किया और मुस्लिम समुदाय के लिए विशेष अधिकारों की मांग की। क्लियर? नेक्स्ट देखते हैं। बंगाल में मुस्लिम पुनर्जागरण का पिता किसे कहा जाता है? Option A Syed Ahmad Khan, B है अमीर अली, सी है नवाब अब्दुल लतीफ़ खान, डी है नवाब सलीमुल्लाह खान। सही होगा हमारे यहाँ पर सी ऑप्शन नवाब अब्दुल लतीफ़ खान। नवाब अब्दुल लतीफ़ खान उन्नीसवीं सदी में मुस्लिम आधुनिकीकरण के प्रथम प्रदर्शक थे। शिक्षा के क्षेत्र में उनका योगदान महत्वपूर्ण था। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं। स्वराज हमारा जन्मसिद्ध हक आड़े आहे आणी तो में मिळावरच। स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूंगा। यह बयान बाल गंगाधर तिलक ने कहा था, कहा दिया। ऑप्शन ए पुणे जिले, बी यरवदा जेल, सी है पुणे जेल और यरवदा जेल, सी ऑप्शन है न्यायालय में, डी है मांडले जेल में। सही होगा हमारा यहाँ पर सी ऑप्शन न्यायालय में। बाल गंगाधर तिलक गरम दल के नेता थे। उन्होंने न्यायालय में न्यायाधीश के सामने कहा था कि स्वराज हमारा जन्मसिद्ध हक आहे आणे तो मी मिळावरच, यानी स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर ही रहूंगा। इसके बाद उन्हें सात वर्ष के लिए मांडले जेल पहुंचाया गया। यदि आप आप इस वीडियो की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारी TELEGRAM चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सत्यशोधक समाज की स्थापना किसने की थी? Option A Atmaram Pandurang, B Gopal Hari Deshmukh, C है एम जी रानाडे और डी ऑप्शन है ज्योतिबा फूले। सही होगा हमारे यहाँ पर डी ऑप्शन ज्योतिबा फूले। ज्योतिबा फुले एक विचारक, समाज सुधारक, लेखक और दार्शनिक थे। उन्होंने महाराष्ट्र में अठारह सौ तिहत्तर में सत्यशोधक समाज की स्थापना की थी। क्लियर है? यदि आप इस वीडियो की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे TELEGRAM चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।
भारतीय होम रूल लीग के पहले अध्यक्ष कौन थे? Option A Joseph Baptista, B है एनी बेसेंट, सी है एन सी के केलकर, डी है बी जी तिलक। सही होगा हमारे यहाँ पे ए ऑप्शन जोसेफ बपिस्ता। बाल गंगाधर तिलक ने अप्रैल 1916 में भारत में इंडियन होम रूल लीग की स्थापना की थी, जबकि एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में होम रूल लीग की स्थापना की थी। इस वीडियो की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे TELEGRAM चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और फीडबैक देने के लिए आप कमेंट कर सकते हैं। सभी क्वेश्चंस के कम आंसर आप कमेंट बॉक्स में जा कर के ज़रूर दें। और हाँ, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें। बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे न्यू वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। वीडियो के पीडीएफ पाने के लिए आप हमारे TELEGRAM चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसका पार्ट फर्स्ट भी हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां से जा कर के पढ़ सकते हैं। Ancient History और Medieval History के जो भी MCQs के क्वेश्चन हैं वो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जा कर के पढ़ सकते हैं। Thanks for watching my video.